नमस्कार, मैं अमित द्विवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल poweronwheel पर। और MERCEDES BENZ INDIA ने भारतीय बाजार में अपनी दूसरी एसयूवी इलेक्ट्रिक में इंट्रोड्यूस की है, वो है EQE। कीमत है 1.39 करोड़ रुपीस और जो पावर आउटपुट है 300 केडब्ल्यू और 858 एनएम का टॉर्क देती है। 550 किलोमीटर की रेंज है और अमित द्विवेदी आपको बताने वाले हैं क्या कुछ खास ऑफर करती है MERCEDES BENZ INDIA अपनी इस इलेक्ट्रिक गाड़ी में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं फ्रंट लुक का। तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं इस EQE में। तो आपको एक एडवांस एलईडी हेडलैम्प सेटअप मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर जिस तरीके का मर्सिडीज़ अपनी जिस लाइटिंग की बात करती हो, सब कुछ यहाँ पर आपको नज़र आने वाला है। इसकी लाइटिंग बहुत अच्छी होगी, खास करके जब इसे अंधेरे में लॉन्चिंग के टाइम पर देख रहे थे तो वहाँ पर बहुत खूबसूरत लग रहा था। इलेक्ट्रिक की पहचान बताता ये पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में अंदाज काफ़ी अच्छा लगेगा। और यहाँ पर मर्सिडीज़ का लोगो बहुत खूबसूरती के साथ दिया गया है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्रंट कैमरा जो कि आप अपना काम अच्छे से करता है, क्योंकि इसमें 360 डिग्री कैमरा आता है। बहुत ही सेफ कार है और जब इसको हम ड्राइव करेंगे तो वहाँ पर इसका जिक्र किया जाएगा। और अप्रोच एंगल काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर मिलने वाला है। जिस हिसाब से मर्सिडीज़ की गाड़ियाँ लग्जरी ऑफर करती है, उस लिहाज से इंडियन कंडीशन में मुझे लगता है ये अप्रोच एंगल बुरा नहीं है इसके हिसाब से। और यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश अच्छा मिलने वाला है। बहुत सारे इसमें और फीचर्स दिए गए हैं, क्योंकि फ्रंट पार्किंग सेंसर वगैरह सब आते हैं, उसका जिक्र हम करेंगे जब इसको चला रहे होंगे तो वहाँ पर सब कुछ इसके बारे में बात किया जाएगा। लेकिन फ्रंट लुक से ये काफ़ी प्रोमिनेंट लग रही है और काफ़ी एरोडायनेमिक है। अगर देखेंगे बोनट से जाती हुई लकीरें पीछे की तरफ इस बात का संकेत देती है कि ये बहुत अच्छी परफॉर्म कर सकती है। जो कंपनी दावा करती है 4.8 सेकंड में 100 की रफ्तार ये आराम से पकड़ सकती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका साइड प्रोफाइल। तो अगर बात करें साइड प्रोफाइल की तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा एसयूवी वाला अंदाज मिल जाएगा। हालांकि रूफ रेल वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन एक अच्छी फिनिशिंग यहाँ पर आपको नजर आने वाली है। बढ़िया विंडो एरिया और क्रोम की ये फिनिशिंग चारों तरफ काफ़ी अच्छी लगेगी। और ये डोर हैंडल कुछ इस तरीके से बाहर आते हैं, जब आप ओपन करेंगे तो ये बाहर की तरफ पॉपअप होते हैं और जब आप पीछे आएंगे तो यहाँ पर भी उसी तरीके का अंदाज रखा गया, यानी कि दोनों दरवाजे पर आपको रिक्वेंस सेंसर मिलने वाला है। और यहाँ पर आपको फुटरेस्ट कुछ इस तरीके से मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। हालांकि ग्राउंड क्लियरेंस देखेंगे तो काफ़ी कम नज़र आ रहा है और मुझे लगता है जो बहुत ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ रास्ते या स्पीड ब्रेकर होगा वहाँ पर ये दिक्कत देगी, लेकिन ये परफॉर्मेंस कार है तो वहाँ पर इसकी चर्चा ना करें तभी सही रहेगा, क्योंकि जहाँ पर रोड्स अच्छी होगी वहाँ पर बहुत अच्छा परफॉर्म करके दी जाएगी। ये ऑफ रोडर नहीं है, एसयूवी है लेकिन ऑफ रोडर नहीं है। यहाँ पर आपको जो टायर प्रोफाइल मिलता है ये इलेक्ट्रिक के हिसाब से यहाँ पर रखा गया है। 255 45 आर ट्वेंटी मिल जाता है और ये काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन ड्यूअल टोन में इस तरीके से आपको मिल रहा है, जो कि बताता है, दर्शाता है कि भैया ये गाड़ी इलेक्ट्रिक है। इसके अलावा यहाँ पर टर्न इंडिकेटर आपको इसके ओ आर वी एम पर मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं और चाबी से ऑपरेट हो जाता है। यहाँ पर EQE की बैजिंग आपको मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको साइड प्रोफाइल में मिलता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका रियर। आइए अब आपको दिखाते हैं इस 1.39 करोड़ के EQE यानी कि जो मर्सिडीज़ की इलेक्ट्रिक गाड़ी है, इसका रियर प्रोफाइल यहाँ पर क्या मिलने वाला है। तो एक एलईडी सेटअप जो काफ़ी अच्छे से यहाँ से शुरू पूरा फंक्शनल है, यहाँ से लेकर वहाँ तक ये काफ़ी अच्छा बन पड़ा है। EQE 500।
की बैजिंग और यहाँ पर आपको मिल जाता है, ये बूट एक्सेस कर सकते हैं यहाँ से, और यहाँ पे 4matic लिखा हुआ मिल जाएगा। और पीछे आपको पार्किंग सेंसर एक, दो, तीन, चार मिल जाते हैं और यहीं पर आपको रियर कैमरा जो कि यहाँ से खुलता हुआ नज़र आएगा। जब आप इसे खोलेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और ये आपको एक बड़ा बूट एरिया मिल जाता है जहाँ पर आप काफ़ी सामान रख सकते हैं। और इसके अलावा आप इस सीट को फोल्ड कर सकते हैं तो उसमें आपको वन सिक्स पंद्रह सौ लीटर से ज़्यादा का बूट स्पेस मिल जाएगा। एग्जैक्ट नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्पेयर व्हील वगैरह यहाँ पर मिल जाता है, इस तरीके से यहाँ पर दी गई। तो मुझे लग रहा है कि जो पैकेजिंग की गई है काफ़ी अच्छी है और काफ़ी दुरुस्त लग रही है। इलेक्ट्रिक के हिसाब से काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब मैं इसके अंदर बैठता हूँ और बैठ के दिखाता हूँ कि कितनी कंफर्टेबल है अमित द्विवेदी के लिए सेकेंड रो में। तो चलिए भैया एक्सेस करके दिखाते हैं आपको इस EQE का रियर सीट और यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं तो आपको दिखा देता हूँ। जब मैं बैठ रहा हूँ एक अच्छा और कंफर्टेबल सीट है और बढ़िया मुझे थाई सपोर्ट यहाँ पर मिल रहा है, बढ़िया लेग रूम मिल जाता है यहाँ पर और सॉफ्ट टचेस आपको अच्छे से मिलने वाले हैं। यानी कि आप 1.39 करोड़ की अगर ये गाड़ी खरीदते हो तो आपको लग्जरी भर भर के मिलने वाली है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। हालांकि कितनी कंफर्टेबल होगी ड्राइव के टाइम पर तो इसका जिक्र किया जाएगा क्योंकि हम इस गाड़ी को बहुत जल्द चला रहे हैं और वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों का जिक्र किया जाएगा। पैनोरामिक सनरूफ कुछ इस अंदाज में मिल जाता है, लाइट वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाती है चूँकि पूरा एलईडी है। और यहाँ पर आपको बैठ कर जब आगे देख रहे होंगे तो पक पता चल जाएगा पक्का कि ये कितनी लग्जूरियस है और यहाँ पर आपको डिसअपॉइंट नहीं करती है। अब मैं आपको फ्रंट सीट पर लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ वहाँ पर क्या कुछ ऑफर किया जाता है। और साथ चलते चलते बता दूँ यहाँ पर इस तरीके का इस एसी वेंट यहाँ पर मिलता है जो आप पूरा इलेक्ट्रिकली यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हैं, टच के जरिए आप अपने हिसाब से ऑपरेट कर सकते हैं। फोर जोन एसी कंट्रोल मिलते हैं और वो अपना काम अच्छे से करते हैं या नहीं इसका जिक्र बाद में करेंगे। यहाँ पर सी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं फ्रंट सीट की और यहाँ पर क्या कुछ कंपनी ने ऑफर किया है तो बहुत मज़ेदार लगेगा क्योंकि आपको हाइपर स्क्रीन मिलता है जो कि एक दो तीन मतलब एक ही यूनिट मिल रहा है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले के अलावा एम्बिएंट लाइटिंग वगैरह ऑलरेडी जो मर्सिडीज़ की गाड़ियों में आपको मिलता है वो सब कुछ मिल जाएगा। सेटिंग करके बाद में दिखाएंगे आपको जब इसको चलाएंगे। ऑफ रोड का भी यहाँ पर आपको मोड मिलता है जिसमें क्या क्या चीज़ें हैं ड्राइव रिव्यू में जिक्र किया जाएगा, लेकिन ये काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, आप इसके जरिए बहुत कुछ और एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो wireless Android Auto, Apple CarPlay सब कुछ आपको मिल जाता है यहाँ पर और अपना मोबाइल यहाँ से चार्ज कर सकते हैं। सी टाइप चार्जिंग पोर्ट यहाँ भी मिल जाता है, यहाँ भी आपको टच पैड मिल जाता है जिससे बहुत कुछ एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको वेंटिलेटेड और हीटेड दोनों सीटें मिल जाती हैं, तीन मेमोरी फंक्शन मिलता है और एक अच्छा कंफर्ट यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अगर बैठेंगे तो आपको फील होगा, अगर आपको गाड़ियाँ चलानी इस तरीके की पसंद है, मर्सिडीज़ में जो आपको कंफर्ट ऑफर करती है कंपनी वो सब कुछ यहाँ पर आपको अच्छे से दिखने वाला है। यानी कि अपनी इस कीमत को मतलब 1.39 करोड़ सुनने में ज़्यादा लगता है, लेकिन अगर आप सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके देखेंगे जो इन्होंने चीज़ें ऑफर की हैं, मुझे लगता है कि ये काफ़ी हद तक जस्टिफाइड होने वाला है। क्योंकि जब आप प्रीमियम के लिए खर्च करते हैं और चाहते हैं कि वैसा कोई और ना दिखे रोड पर, तो ये कीमत जस्टिफाइड लगेगी। और चलते चलते बता दूं 550 किलोमीटर की रेंज है इसकी, 90.5 के डब्ल्यू एच का बैटरी पैक है और जो पावर आउटपुट है वो लाजवाब है। तो ओवरऑल एक अच्छा पैकेज यहाँ पर ऑफर किया है कंपनी ने अपनी इस दूसरी इलेक्ट्रिक एसयूवी में जो प्रीमियम सेगमेंट में उन्होंने उतारा है। और पहली थी इनकी EQB, अगर ये सब फील देखेंगे, टच एंड फील काफ़ी अच्छा लगने वाला है। नाइन एयरबैग इसमें मिलते हैं, एसी वेंट का अंदाज़ वगैरह अच्छा यहाँ पर दिया गया है और मैं काफ़ी कंफर्टेबल यहाँ पर बैठा हूँ। बहुत सारे एक्सेस यहाँ पर मिल जाते हैं और ये सब देखेंगे तो काफ़ी कुछ अच्छा लगने वाला है। इसका जो पैटर्न है आप पूरा सीट यहीं से एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर बहुत से स्पीकर मिलते हैं जो इसकी साउंड क्वालिटी को बहुत अच्छे से इन्हेंस करते हैं। सुनाया जाएगा लेकिन अभी मौका नहीं है, जब हम इसको चलाएंगे तो वहाँ पर उसका जिक्र करेंगे। तो भैया यहाँ पर जो सारी चीज़ें थी वो आपको दिखा दी हैं। 550 किलोमीटर की रेंज देती है, 4.9 सेकंड में 100 की रफ्तार पकड़ लेती है। इसकी टॉप स्पीड भी काफ़ी अच्छी है और कुल मिलाकर जो रंगों की श्रृंखला आप देखेंगे वहाँ पे भी ये डिसअपॉइंट नहीं करती है। ये रंग आपको ब्लैक दिख रहा है लेकिन बेसिकली ये ग्रीन है। तो कुल मिलाकर जो इस गाड़ी में कंपनी ने ऑफर किया है आपको मैंने बता दिया है। कीमत बहुत ज़्यादा है 1.39 करोड़, लेकिन प्रीमियम सेगमेंट में जब आप उतर के देखेंगे तो वहाँ पर कीमत ना कुछ भी नहीं मैटर करती है, क्योंकि वहाँ पर मैटर करता है प्रोडक्ट और आपका जो लाइफ स्टाइल है, जहाँ पर आप स्टेटस की बात करते हैं उसको पूरी तरीके से जस्टिफाई करती है। तो कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना, इंतज़ार कर रहा हूँ कमेंट बॉक्स में।